सर्वप्रथम तो जय श्री कृष्ण। आज हम लोग यह जानेंगे कि जो भीष्म थे या Bhishma Pitamah जिनको कहा जाता है, कौन थे, कहाँ के थे, इनका वंश परिचय क्या है, विस्तार से जानेंगे। इसको ध्यान से आप लोग सुने क्योंकि यह एक आध्यात्मिक है। देखिए, उसके पहले कुछ जानते हैं। कहा जाता है कि यह सृष्टि भगवान का लीला विलास है, जो इस सृष्टि है। भगवान की भांति इसके विस्तार और भेद उपभेदों का जानना एवं वर्णन करना कठिन है। इस समय हम लोग जिस ब्रह्मांड में रह रहे हैं वह अनंत आकाश में एक परमाणु से अधिक सत्ता नहीं रखता। इस ब्रह्मांड में भी स्थूल, सूक्ष्म और कारण के भेदों से अनेकों लोग हैं और वे सब पारस्परिक संबंध से बंधे हुए हैं। हम लोग जिस स्थूल पृथ्वी पर रहते हैं उसकी रक्षा दीक्षा केवल इस पृथ्वी के लोगों द्वारा ही नहीं होती, बल्कि सूक्ष्म और कारण जगत के देवता, उपदेवता एवं संत महापुरुष इसकी रक्षा दीक्षा में लगे रहते हैं। समय समय पर ब्रह्मलोक से कारक पुरुष आते हैं और वे पृथ्वी पर धर्म, ज्ञान, सुख एवं शांति के साम्राज्य का विस्तार करते हैं। ऐसे कारक पुरुष ब्रह्म की सभा के सदस्य होते हैं, जो अपनी उपासना के बल पर ब्रह्मलोक में गए होते हैं। वे ब्रह्म के साथ रहकर उनके काम में हाथ बटाते हैं और उनकी आयु पूर्ण होने पर उनके साथ ही मुक्त हो जाते हैं। कुछ लोग वहाँ से लौट भी आते हैं तो संसार के कल्याणकारी कामों में ही लगे रहते हैं और एक न एक दिन संपूर्ण वासनाओं के क्षीण होने पर पुनः मुक्त हो जाते हैं। ब्रह्मलोक में गए हुए पुरुषों में श्री महाभिषेक जी का नाम बहुत ही प्रसिद्ध है। ये परम पवित्र इक्ष्वाकुंशु के एक राजा थे और अपने पुण्य कर्मों के फलस्वरूप इन्होंने इतनी उत्तम गति प्राप्त की कि एक दिन ब्रह्मा की सभा लगी हुई थी। ऋषि महर्षि, साधु संत, देवता, उपदेवता एवं उसके सभी सदस्य अपने अपने स्थान पर बैठे हुए थे। प्रश्न यह था कि जगत में अधिकाधिक शांति और सुख का विस्तार किस प्रकार किया जाए। यही बात सबके मन में आ रही थी कि यहाँ से कुछ अधिकारी पुरुष भेजे जाएँ और वे पृथ्वी पर अवतीर्ण होकर सबका हित करें। उसी समय गंगा नदी की अधिदास अधिदात्री देवी श्री गंगा जी वहाँ पधारी। सबने उनका स्वागत किया। संयोग की बात थी, हवा के एक हल्के झोंके से उनकी साड़ी का एक पल्ला उड़ गया। तुरंत सब लोगों की दृष्टि नीची हो गई। भला ब्रह्मलोक में मर्यादा का पालन कौन नहीं करता? विधाता ऐसा ही विधान था। भगवान की यही लीला थी। महात्मा महाभिषक की आँखें नीची नहीं हुई। वे बिना झिझक और हिचहिचाहट के गंगा जी की ओर देखते रहे। भगवान जाने उनके मन में क्या बात थी, परंतु ऊपर से तो ब्रह्मलोक के नियम का उल्लंघन हुआ ही था। इसलिए ब्रह्मा ने बड़ी सभा में महाभिषक से कहा कि भाई, तुमने यहाँ के नियम का उल्लंघन किया है, इसलिए अब कुछ दिनों के लिए तुम मर्त्यलोक में जाओ। वहाँ का काम तो संभालना ही है। इस मर्यादा के उल्लंघन का दंड भी तुम्हें मिल जाएगा। एक बात और है, श्री गंगा जी तुम्हें सुंदर मालूम हुई हैं, मधुर मालूम हुई हैं और आकर्षक मालूम हुई हैं। उनकी ओर खींच जाने के कारण ही तुम्हारी आँखें उनकी ओर देखती रही हैं। इसलिए मर्त्यलोक में जाकर तुम अनुभव करोगे कि जिस गंगा की ओर मैं खिंच गया था, उनका हृदय कितना निष्ठुर है।
तुम देखोगे कि वे तुम्हारा कितना अप्रिय करती हैं। महाभिषक ने ब्रह्मा की आज्ञा सिरोधार्य की। उन दिनों पृथ्वी पर महाप्रतापी महाराजा प्रतीपक का साम्राज्य था। उन्होंने बहुत बड़ी तपस्या करके प्रजापालन की क्षमता प्राप्त कर ली थी और उनसे पवित्र, प्रतिष्ठित एवं वांछनीय और कोई वंश नहीं था। श्री महाभिषक ने उन्हीं का पुत्र होना अच्छा समझा और वे ब्रह्मा की अनुमति से उन्हीं के यहाँ आकर पुत्र रूप से अवतीर्ण हुए। धीरे धीरे शुक्ल पक्ष के चंद्रमा की भांति वे बढ़ने लगे और उनकी तीक्ष्ण बुद्धि, लोपकार प्रियता, अपने कर्तव्य में तत्परता आदि देखकर महाराजा प्रतीप ने उनकी शिक्षा दीक्षा का सुंदर प्रबंध कर दिया। थोड़े ही दिनों में वे सारी विद्याओं एवं विशेष करके धनुर्विद्या में निपुण हो गए। उनकी सबसे बड़ी विशेषता यह थी कि वे जिस वृद्ध या रोगी पुरुष के सिर पर हाथ रख देते, वह भला चंगा हिष्ट पुष्ट हो जाता था। इसी से संसार में वे शांतनु नाम से प्रसिद्ध हुए। प्रतीप के बुढ़ापे में शांतनु का जन्म हुआ था, इसलिए वे इसकी प्रतीक्षा में थे कि कब मेरा पुत्र योग्य हो जाए और मैं उसके जिम्मे प्रजापालन का कार्य देकर जंगल में चला जाऊँ। एक दिन प्रतीप ने शांतनु से कहा, बेटा, अब तुम सब प्रकार से योग्य हो गए हो। मैं बुढ़ा हो गया हूँ। अब मैं वानप्रस्थ आश्रम में रहकर तपस्या करूँगा। तुम राजकाज देखो। एक बात तुम्हें मैं और बताता हूँ। एक स्वर्गीय सुंदरी तुमसे विवाह करना चाहती है।
वह कभी न कभी तुम्हें एकांत में मिलेगी। तुम उससे विवाह कर लेना और उसकी इच्छा पूर्ण करना। बेटा, तुम्हें मेरी यही अंतिम आज्ञा है। इतना कहकर प्रतीप ने अपनी संपूर्ण प्रजा को एकत्र किया और सबकी सम्मति लेकर शांतनु का राज्याभिषेक कर दिया और वे स्वयं तपस्या करने के लिए जंगल में चले गए। जब श्री गंगा जी ब्रह्मलोक से लौटने लगी, तब उन्हें बार बार ब्रह्मलोक की घटनाएँ याद आने लगी। एकाएक हवा के झोंके से वस्त्र का खिंच जाना, महाभिषक का देखते रहना, ब्रह्मा का साफ दे देना इत्यादि बातें उनके दिमाग में बार बार चक्कर काटने लगी। वे सोचने लगी कि मेरे ही कारण महाभिषक को साफ हुआ है और उन्हें ब्रह्मलोक छोड़कर मर्त्यलोक में जाना पड़ा है। चाहे प्रत्यक्ष हो या अप्रत्यक्ष, मैं इसमें कारण अवश्य हुई हूँ। तब मुझे अवश्य कुछ न कुछ करना चाहिए, चाहे जैसे हो। मैं महाभिषक की सेवा अवश्य करूँगी। गंगा जी यह सोच ही रही थी कि उनकी आँखें दूसरी ओर चली गई। उन्होंने देखा कि आठों वसु स्वर्ग से नीचे उतर रहे हैं। उनके मन में बड़ा कौतूहल हुआ। उन्होंने वसुओं से पूछा, वसुओं, स्वर्ग में कुशल तो है ना? तुम सब के सब एक ही साथ पृथ्वी पर क्यों जा रहे हो? वसुओं ने कहा, माता, हम सबको शाप मिला है कि हम मर्त्यलोक में जाकर पैदा हो। हमसे अपराध तो कुछ थोड़ा सा अवश्य हो गया था, परंतु इतना कड़ा दंड देने का अपराध नहीं हुआ था। बात यह थी कि महर्षि वशिष्ठ गुप्त रूप से संध्या वंदन कर रहे थे। हम लोगों ने उन्हें पहचानना नहीं, बिना प्रणाम किए ही आगे बढ़ गए। हम लोगों ने जानबूझकर मर्यादा का उल्लंघन किया है। यह सोचकर उन्होंने हमें मनुष्य योनि में उत्पन्न होने का शाप दे दिया। वे ब्रह्मवेत्ता महापुरुष हैं। उनकी वाणी कभी झूठी नहीं हो सकती। परंतु माता, हमारी इच्छा किसी मनुष्य स्त्री के गर्भ से पैदा होने की नहीं है। अब हम तुम्हारी शरण में हैं और तुमसे यह प्रार्थना करते हैं कि तुम हमें अपने गर्भ में धारण करो, हमें साक्षात अपना शिशु बनाओ। गंगा के मन में यह बात बैठ गई। उन्होंने कहा अच्छा तुम लोग यह बताओ कि अपना पिता किसे बनाना चाहते हो? वसुओं ने कहा, महाप्रतापी प्रतीप के पुत्र महाराज शांतनु के द्वारा ही हम जन्म ग्रहण करना चाहते हैं। गंगा ने कहा, ठीक है, तुम्हारे मत से मेरा मत मिलता है। मैं भी महाराज शांतनु को प्रसन्न करना चाहती हूँ। इससे एक साथ ही दो काम हो जाएँगे। मैं उनका प्रिय कर सकूँगी और तुम्हारी प्रार्थना पूरी हो जाएगी। वसुओं ने कहा, माता, एक बात और करनी पड़ेगी। हम मनुष्य योनि में बहुत दिनों तक नहीं रहना चाहते, इसलिए पैदा होते ही तुम हम लोगों को अपने जल में डाल देना। इससे ऋषि का शाप भी पूरा हो जाएगा और शीघ्र ही हमारा उद्धार भी हो जाएगा। गंगा ने कहा, तुम्हारी बात हमें स्वीकार है, परंतु एक बात तो तुम लोगों को करनी ही पड़ेगी। महाराज शांतनु का मुझसे पुत्र उत्पन्न करना व्यर्थ नहीं होना चाहिए। कम से कम एक पुत्र तो जीवित रहना ही चाहिए। वसुओं ने कहा, हम लोग अपने अपने तेज का आठवां अंश दे देंगे और हमारा सबसे छोटा भाई धुनाम का वसु कुछ दिनों तक पृथ्वी पर रह जाएगा।
वह बड़ा ही प्रतापी, परंतु उसका वंश नहीं चलेगा। गंगा ने उनकी बात स्वीकार की और वसुगण यथेष्ट स्थान को चले गए। महाराज शांतनु बड़ी ही योग्यता के साथ प्रजा पालन का कार्य कर रहे थे। उनके राज्य में कोई प्रजा दुखी नहीं थी। सब दुखों के प्रतिकार का उपाय वे पहले ही कर रखते थे। स्वयं जा जाकर वे प्रजा के दुख सुख का पता लगाते थे और उनके हित की दृष्टि से उनका विधान करते थे। एक दिन वे घूमते फिरते सिद्ध चरण सेवित गंगा जी के तट पर पहुँच गए। उन्होंने देखा कि एक लक्ष्मी के समान कांति वाली सर्वांग सुंदरी स्त्री विचर रही है। उसके विषय में कुछ जानने की उन्हें बड़ी उत्सुकता हुई। उन्होंने देखा कि वह अनुरक्त दृष्टि से मेरी ओर देख रही है और कुछ बातचीत करने का इशारा कर रही है। उसके हृदय का भाव समझकर सम्राट शांतनु ने उससे पूछा, देवी, तुम कौन हो? तुम देवता हो या दानव? गंधर्व कन्या हो या नाग कन्या? मनुष्यों में तो तुम्हारी जैसी सुंदरी का होना असंभव ही है। क्या मेरे पिता ने जिस दिव्य स्त्री का संकेत मुझसे किया था, वह तुम ही हो? यदि ऐसी बात है तो तुम मुझे स्वीकार करके कृतार्थ करो। मधुर और मंद मुस्कान से राजा की ओर देखकर वसुओं की बात याद रखते हुए गंगा देवी ने कहा, राजन, वास्तव में मैं वही हूँ। आपकी इच्छा पूर्ण करूँगी और आपकी आज्ञा पालन करूँगी, किंतु आपको भी एक प्रतिज्ञा करनी पड़ेगी। मैं आपके साथ प्रिय या अप्रिय चाहे जैसा व्यवहार करूँ, आप मुझे मना नहीं कर सकेंगे और न कठोर वचन ही कह सकेंगे। आप जब तक इस प्रतिज्ञा का पालन करते रहेंगे, तभी तक मैं आपके पास रहूँगी।
जिस दिन आप इसका उल्लंघन करेंगे, मुझे किसी काम से रोकेंगे या निष्ठुर कठोर वाणी कहेंगे, उसी समय मैं आपको छोड़ के चली जाऊँगी। राजा ने गंगा की बात मान ली और बड़ी प्रसन्नता से उन्हें रथ पर बैठाकर वे अपनी राजधानी ले आए। दोनों ही बड़े ही सुख से रहने लगे। शांतनु ने अपनी प्रतिज्ञा के कारण उनसे उनके बारे में कभी कुछ नहीं पूछा। पत्नी के चरित्र, आचरण, उदारता और सेवा से उन्हें बड़ी प्रसन्नता हुई और सुख शांति से अपना जीवन व्यतीत करने लगे। समय बीतते देर नहीं लगती। सुख का समय तो बहुत ही शीघ्र बीत जाता। अनेकों वर्ष बीत गए, परंतु राजा को वे बहुत थोड़े दिनों से ही प्रतीत हुए। क्रमशः सात बालक हुए और गंगा यह कहकर कि मैं तुम्हें प्रसन्न करने के लिए ऐसा करती हूँ, उन्हें अपने जल में फेंक देती। राजा को गंगा का यह काम बहुत ही अप्रिय मालूम होता था, परंतु गंगा के चली जाने के भय से वे कुछ नहीं कह सकते थे।
जब आठवां बालक हुआ, तब भी गंगा हंसती हुई उसे फेंकने के लिए चली, परंतु उसी समय राजा इस बार अपने को संभाल न सके। बहुत क्रुद्ध हुए, दुखी हुए। उन्होंने उसी पुत्र की जान बचाने के लिए गंगा से कहा, अरे राम, तुम कौन हो? बड़ी विचित्र औरत हो, महामूर्ख हो क्या? इस प्रकार निष्ठुरता के साथ अपने ही बच्चे की हत्या करते समय तुम्हारा हृदय फट क्यों नहीं जाता? तुम हत्या करड़ी हो, पापनी हो, डाकनी हो। तुम्हारा नाम क्या है? तनिक बताओ तो। गंगा ने कहा, महाराज, आप इस पुत्र को रखना चाहे तो खुशी खुशी रख लें। मैं अब इसे नहीं मारूँगी। इस पुत्र के कारण आप श्रेष्ठ पिता कहे जाएँगे। अब मैं आपके पास नहीं रहूँगी एक क्षण भी। अब मेरे रहने की अवधि पूरी हो गई, प्रतिज्ञानुसार, वचनानुसार। मेरे पिता राजर्षि जह्नु हैं। मेरा नाम गंगा है। बड़े बड़े महर्षि मेरी सेवा करते हैं। देवताओं का कार्य सिद्ध करने के लिए मैं इतने दिनों तक आपके पास रह रही थी। ये आठों पुत्र वसु देवता हैं। वशिष्ठ के शाप से इन्हें मनुष्य योनि में जन्म लेना पड़ा था। उनकी इच्छा के अनुसार आप, महाराज आप इनके पिता हुए और मैं इन लोगों की माता हुई। इनकी प्रार्थना से ही मैंने इन लोगों को अपने जल में डाल दिया है कि ए इस योनि से शीघ्र ही मुक्त हो जाएँ। वसुओं से मैंने एक पुत्र जीवित रहने की प्रतिज्ञा करा ली थी। अब यह पुत्र जीवित रहेगा। अब मैं चली, आप रहिए इस बालक के साथ। अभी तो मैं इसे अपने साथ लिए जा रही हूँ। वहाँ यह अध्ययन करेगा, कुछ सीखेगा और शयाना होने पर आपके पास चला आएगा। इतना कहकर आठवें राजकुमार को लेकर गंगा देवी अंतर्धान हो गई। वे ही धुनाम के वसु शांतनु के पुत्र होकर देवव्रत और आगे चलकर भीष्म अर्थात भीष्म पितामह के नाम से प्रसिद्ध हुए। यह वही हैं जो कुरुक्षेत्र में भगवान श्री कृष्ण को भी उनके वचन को तोड़ने के लिए कटिबद्ध कर देते हैं, प्रतिबद्ध कर देते हैं। तो यह भीष्म पितामह का थोड़ा सा जीवन परिचय था कि भीष्म पितामह कौन थे। इससे तो हम लोगों को मालूम चला कि वसु जो थे ये देवता लोग ही थे। तो देवताओं का ही में से ही जो गंगा को वे शांतनु की इच्छा को पूर्ण करने के लिए ही वह उनकी पत्नी बनी, जो उनको भी शाप मिला था और वसुओं को भी। तो एक कहानी कड़ी बनी और इस प्रकार से जन्म होता है। लेकिन जैसा कि वसुओं ने कहा था गंगा माँ से कि आप मेरी माता बन जाओ और शांतनु तो पिता बनेंगे ही हम लोगों के, लेकिन माँ हम लोग धरती पर बहुत दिनों तक नहीं रहना चाहते, इसलिए करना ये कि जब हम लोग का जन्म हो ना तो हम लोग को अपने जल में डाल देना। गंगा जी बोल दी ठीक है, मगर बात यह रह गई कि शांतनु के बच्चे हो, आठ पुत्र हो और आठों में से कोई न बचे, यह ठीक न लगा। तब उन्होंने उसी से वचन ले लिया कि देखो यह तो सही है, लेकिन एक पुत्र बचना चाहिए उनका। तब वे सब बोले ठीक है, सबसे जो छोटा रहेगा धूमन यह बच जाए। अरे बचे कैसे, इसका भी वो उपाय ढूंढ लें। जब शांतनु उनकी तरफ आकर्षित होते हैं तब उसी में वचन ले लेती गंगा है कि मैं कुछ भी करूंगी, अच्छा करूं या बुरा करूं, आप मुझे रोके टोकेंगे नहीं। जब तक रोके टोकेंगे नहीं मैं आपके साथ हूं। जिस दिन आप रोके टोकेंगे या कठोर वाणी में हमसे बातें करेंगे, उसी दिन मैं आपको त्याग दूंगी, मैं चल दूंगी। राजा को तो समझ में आ गया नहीं कुछ, उन्होंने बोला ठीक है, बात को स्वीकार कर लिए और विवाह करे गंगा जी को अपने यहाँ लाए। वही जो वसु पुत्र रूप में उत्पन्न हो रहे थे, वे उनके कहे अनुसार अपने जल में डाल देती थी। <clears throat> अब कोई भी पिता है, उसकी ही पत्नी, मतलब बच्चे की माँ स्वयं जन्म देते बच्चे को ले जाके जल में डाल दे, एक ठो डाली, दो ठो डाली, तीन ठो डाली, तो क्रोध तो आएगा। वही शांतनु का स्वभाव हुआ। मनुष्य होने के कारण वह भी क्रुद्ध हुए और रोक दिए कि तुम कौन हो भाई, बताओ ना, इतना निष्ठुर काम क्यों कर रही हो, तुम माँ हो ना, अपने ही पुत्र की हत्या कर रही हो। और बोलने के कारण तब बताती मैं गंगा हूँ, और पूरी बात बताती हैं। कहती आपने मुझे रोका टोका, मैं वचन दी थी आपको, और कहे अनुसार मैं जा रही हूँ, ये आपका पुत्र ये बचेगा, इसको आप पाल। लेकिन उसमें भी कहा गया था कि उनका वंश नहीं चलेगा। आगे चल के आपने देखा कि Bhishma Pitamah जो हैं यह विवाह नहीं करते हैं, और जब विवाह नहीं करेंगे तो वंश ही कहाँ चलेगा। जय श्री कृष्ण, जय श्री कृष्ण।